Hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको designer blouse बनाकर दिखाने वाले हैं और ये बहुत ही हैवी साड़ी का ब्लाउज है और प्लेन फैब्रिक है। तो इसको हमें अच्छे से डिज़ाइनर करना है। तो कैसे डिज़ाइनर करना है, तो फ्रेंड्स video को आपको पूरा देखना है, स्किप नहीं करना है। और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें इसको नीचे से पलट देना है और इस तरह से हमें इसको रखना है। तो देखिए किस तरह से हमें इसको सेट करना है और इस तरह से हमें रखते हुए ऊपर से हमें सिलाई लगानी है, पाइपिंग के बीच में लगानी है। तो देखिए किस तरह से हमें सिलाई लगानी है। तो देखिए, तो फ्रेंड्स video को पूरा देखिए और मुझे प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। तो देखिए इस तरह से हमें सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स देखिए हमने नीचे सिलाई लगा ली है। अब हमें इसको अच्छे से सेट करना है। तो देखिए किस तरह से हमें इसको सेट करना है। अब हमें यहाँ से इस पर सिलाई लगानी है, गले पर सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स देखिए इस पे इस तरह से हमें सिलाई लगानी है और ज़रूरी नहीं है कि हम बुकरम से ही गला बनाएं, बुकरम या पेपर पेस्टिंग से हमें इस तरह से भी गला बना लेना है और अच्छी फिनिशिंग के साथ गला बनता है। तो video को पूरा देखना है आपको। तो देखिए मैं हर ब्लाउज में इसी तरह से गला बनाती हूँ, बुकरम का या पेपर पेस्टिंग का इस्तेमाल इसमें नहीं करती हूँ और फिनिशिंग के साथ में गला बनता है। तो देखिए इस तरह से हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए ये हमने सिलाई लगा ली है। अब हमें इसको कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स इसमें बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बनने वाला है, तो प्लीज़ video को पूरा देखिए और मुझे सपोर्ट करिए। तो देखिए अब हमें इसके चारों तरफ सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स इसमें फिनिशिंग मैटर करती है, टाइम मैटर नहीं करता है। तो आप पूरा इसमें टाइम दीजिए और फिनिशिंग के साथ में ब्लाउज बनाइए, ब्लाउज या कुछ भी आप बनाते हो। तो देखिए इसमें हमें सिलाई लगानी है। अब हमें इस साइड में भी सिलाई लगानी है। तो देखिए इसके चारों तरफ हमने सिलाई लगा के और हमने एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग कर लिया है। अब हमें इसमें अस्तर लेना है। तो देखिए ये हमने बचा हुआ अस्तर लिया है और इसको हमें ब्लाउज में रखना है। ब्लाउज को हमें इस अस्तर पे रखना है।
तो देखिए इस तरह से हमें इसको रखना है और हमें इस पर सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स, मैंने पहले भी बताया था कि बुकरम या पेपर पेस्टिंग से गला नहीं बनता है, ऐसे भी हम गला बना सकते हैं। तो देखिए किस तरह से मैं गला बना रही हूँ। अब हमें इस पर इस तरह से सिलाई लगानी है। अब हमें इस साइड में सिलाई लगानी है। तो देखिए ये हमने सिलाई लगा ली है। अब हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग कर लेना है अंदर से। तो देखिए इस तरह से अब हमें इस तरह से इसको पलटना है और जितना हमें फोल्ड करना है उससे आधा इंच एक्स्ट्रा ले लेना है। तो देखिए हमने एक इंच से ज़्यादा ले लिया है और हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग कर लेना है। अब हमें इसमें कट्स लगाने हैं। तो देखिए हमें धागे का ध्यान रखना है, धागा कटना नहीं चाहिए। तो फ्रेंड्स देखते जाइए, पूरा वीडियो देखिए गला किस तरह से बनता है फिनिशिंग के साथ में, वो भी कपड़े से बिना पेपर पेस्टिंग के। तो देखिए इस तरह से हमें इसको फोल्ड करना है। तो फ्रेंड्स आप इस तरह से कोई सा भी डिज़ाइन ब्लाउज में बना सकते हो। तो देखिए ये हमने सिलाई लगा ली है, अब हमें इसको पलटना है। तो देखिए इसके हमें कॉर्नर निकालने हैं, तो हमें इस तरह से पिन या सुई का इस्तेमाल करना है और इस तरह से हमें इसको बाहर निकालना है। जितना हमारा कॉर्नर निकलता है उतना हमें निकालना है। तो देखिए ये हमारा कॉर्नर निकल चुका है इस तरह से। अब हमें इसको भी निकाल लेना है। तो देखिए हमने दोनों कॉर्नर निकाल लिए हैं। अब हमें यहाँ से इस पर सिलाई लगानी है। आप इस पर प्रेस भी कर सकते हो, बिल्कुल पेपर पेस्टिंग या बुकरम जैसा इसमें लुक आता है और ऐसी ही फिनिशिंग आती है। तो देखिए पहले हमें इसमें सिलाई लगानी है।
और हम डोरी भी इसमें साथ में अटैच करने वाले हैं। तो देखिए इस तरह से हमें डोरी रख देनी है और हमें इस तरह से इसको पलटना है। तो फ्रेंड्स, हमें ये ध्यान रखना है कि हमें इसको खींचते हुए सिलाई लगानी है इस तरह से, ताकि हमारी फिनिशिंग अच्छे से आए। तो देखिए इसमें भी हमें डोरी अटैच करनी है। इसी तरह से सिलाई के अंदर डोरी अटैच करनी है। आप बाद में भी लगा सकते हो। तो देखिए कितनी अच्छे से फिनिशिंग इसमें आ रही है, बिल्कुल पेपर पेस्टिंग की तरह। तो फ्रेंड्स, आप कोई सा भी गले में शेप दे सकते हो इस तरह से बना बना के। तो देखिए ये हमने डोरी भी अटैच कर ली है इसमें। अब हमें इसमें डोरी को कट कर लेना है इस तरह से पकड़ते हुए। अब हमें इसमें लटकन लगाने हैं। तो देखिए हमें इसमें फ्लावर बनाने हैं। तो देखिए किस तरह से हमें ये हमने चौकोर कपड़ा ले लिया है और इसको हमें इस तरह से फोल्ड करना है। अब एक कोने को इस तरह से पकड़ना है, दूसरे को भी इस तरह से करना है। अब हमें इसमें डोरी लगानी है इस तरह से। अब इसको इस तरह से पलटते हुए हमें इस पर सिलाई लगानी है। तो देखिए किस तरह से हमें सिलाई लगाई है। अब एक्स्ट्रा कपड़े को हमें कटिंग कर लेना है। अब हमें इसको सीधा करना है। तो देखिए इस तरह से हमें इसको बनाना है। अब हमें दूसरी में भी इसी तरह से बना लेना है। जो हमारा बचा हुआ कपड़ा है इस तरह से हमें इसमें बहुत सारे डिज़ाइन बनाने हैं। तो देखिए इस तरह से हमें काफ़ी सारे टुकड़े काट लेने हैं। तो देखिए है हमने टुकड़ों को कटिंग कर लिया है। अब हमें एक बार और आपको दिखा रहे हैं, इस तरह से हमें रखना है और इस तरह से हमें रख के सिलाई लगानी है। तो देखिए ये हमने सिलाई लगा दी है। अब हमें इसको कट कर लेना है। अब इस तरह से हमें पलटते हुए इस तरह से इसको खींचना है। तो देखिए दोनों सेम बन चुके हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है। अब हमें इस तरह से सारे फ्लावर तैयार कर लेने हैं और इसमें अटैच करने हैं। तो देखिए तो फ्रेंड्स, काफ़ी हेवी लटकन के साथ हमें इसको तैयार करना है। तो देखिए इस तरह से हमें सारे में इसको लगाना है। तो हमें इसको उल्टा रखना है इस तरह से। तो देखिए इसमें भी हमें इस तरह से अटैच कर लेना है। तो देखिए इस तरह से हमें तैयार कर लेना है। तो कैसा लगा आपको मेरा वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। और फ्रेंड्स कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आपको कैसा लगा है। और मैंने front part को भी डिज़ाइनर बनाया हुआ है, तो आप आपको मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ पे जाके देख सकते हो। और डिज़ाइनर के साथ बनाया है front part को भी। तो फ्रेंड्स मेरे channel पर इसी तरह से बने रहें, मेरे channel पर आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रहेंगे, तो मुझे सपोर्ट कीजिए और मिलते हैं आपको नेक्स्ट video में। तब तक video में बने रहे।